दोस्तों दूसरे टेस्ट मैच के दूसरे दिन शारदूल ठाकुर ने घातक की इंदवाजी करके साउथ अफरीका की बोलती बंद कर दी है जहां दोस्तों हम आपको बता दी कि इस टेस्ट मैच में भारतिय टीम ने पहले टाउस जीत कर बैटिंग करते हुए दोस्तों दोरन बना कर अलाउट हो गई थी और जब इसके बाद साउथ अफरीका की टीम अपनी पहली पारी की शुरूआत पहले दिन करने उत्री थी तो उन्होंने पहला विकेट अपने पहले दिन ही गवाद दिया था लेकिन जब आज साथ अफरीका की टीम दूसरे दिन बल्ले बाजी करने उत्री तो उनकी शुरुआत इस मैच में काफी लाजवाब रही थी जहां उनके कप्तान डीन एलगर और केगिन फिटिसन इस मैच में काफी शांदार बैटिंग कर रहे थे और साथ अफरीका की टीम को मजबूत इस्तिथी में लिजा कर खड़ा कर रहे थे क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों ने आज के दिन चोहतर रनों की पार्टनर्शिप कर ली थी और ये दोनों ही बल्ले बाज काफी समल कर बैटिंग कर रहे थे लेकिन जब इसके बाद शारदूल ठाकुर गेंद बाजी करने उतरे तो लेकिन जब शारदूल ठाकुर गेंद बाजी करने आये तो उन्होंने इस मैच में कमाली कर दिया क्योंकि शार्दूल ठाको ने साथ अफरिका की टीम को 88 रन के स्कोर पर दूसरा बड़ा जटका देते हुए कप्तान दीन एलगर को आउट कर दिया और कप्तान एलगर 28 रन बना कर आउट हुए थे जहां एक तरफ किगिन पिटिसन काफी शांदार वैटिंग कर रहे थे और दूसरी तरफ से गेंदबाची कर रहे शार्दूल ठाकूर आज अलगी लैमें दिख रहे थे और उन्होंने इसके बाद 101 रन के स्कोर पर तीसरा बड़ा जटका देते हुए किगिन पिटिसन को भी आउट कर दिया और पिटिसन 12 रन बना कर आउट हुए थे जहां इसके ब पी 102 रन बना कर 4 विकेट गवा चुकी है और शार्दूल ठाकूर ने अभी तक अपने पूरे 5 ओवर भी कंप्लीट नहीं किये हैं और उन्हों तीन विकेट जटक लिए हैं शार्दूल ठाकूर आज अलगी लैमें दिख रहे हैं और अभी भारतिय टीम के पास 100 रोनों की बड़त बाकी है ऐसे में दोस्तों भारतिय टीम अभी इस मैस में जबरदस्थ वापसी कर चुकी है क्योंकि भारतिय टीम की शुरुवात तो आज के दिन अच्छी नहीं रही थी लेकिन भारतिय टीम की तरफ से शार्दूल ठाकूर ने भारतिय टीम को जबरदस्थ वाप कराई है ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है क्या भारतिय टीम आज के दिन साथ-अफ्रिका की टीम को आल आउट कर पाएगी कि नहीं आप अपनी कीमती राए हमें नीचे कमेंट में जरूर बताए